अस्सलाम वालेकुम। आज हम होममेड मसालों के साथ बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही जायकेदार निहारी बनाएंगे। इस निहारी को खाने के बाद ना आप बाज़ार की निहारी खाना भूल जाएंगे, ये इतनी टेस्टी बनती है और बहुत आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। सिंपली घर पे रखे हुए इंग्रेडिएंट से आप इसको बना सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक प्रेशर कुकर में एक कप तेल गरम कर लेंगे। इसी तेल में मैंने दो प्याज को गोल्डन फ्राई किया था, जिसका इस्तेमाल हम अभी ग्रेवी के अंदर करेंगे, तो वही तेल यूज़ कर लेंगे। अब इसमें एक किलोग्राम डालेंगे मीट। मैंने यहाँ पर बड़े का मीट यूज़ किया है, बोंग का पोर्शन इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। बोंग का टेस्ट अच्छा देता है निहारी में, बोंग वाला पोर्शन, लेकिन आप चाहें तो कोई सा भी पोर्शन मीट का यूज़ कर सकते हैं और कोई भी मीट यूज़ कर सकते हैं। आप इसको चिकन में भी बना सकते हैं और मटन में भी बना सकते हैं। और आधा किलोग्राम मैं nalli का इस्तेमाल करूँगी। आप चाहें तो पूरा टोटल डेढ़ किलो मीट ले लें या फिर आधा किलो nalli ले लें और एक किलो मीट ले लें। कुल मिलाकर आपको डेढ़ किलो इस्तेमाल करना है। ये nalli अभी मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि अभी हम गोश्त भून लेंगे। अगर ये डाल देंगे ना तो गोश्त भूनना मुश्किल हो जाएगा। तो इसको हम तब डालेंगे जब गोश्त अच्छी तरह से भुन जाएगा। तो अभी इसको साइड में रखते हैं और हाई फ्लेम पर गोश्त को थोड़ा सा ऑफ वाइट हो जाने तक भून लेते हैं। हाई फ्लेम पर चार पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। जब गोश्त अच्छी तरह भुन जाएगा, तीन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट इसमें डाल देंगे। साथ में ये जो हमने निहारी के मसाले का पाउडर बनाया है ये इसमें डाल देंगे। इसकी रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगी और रेसिपी वीडियो आपकी सहूलियत के लिए इसी वीडियो में मैं अटैच भी कर दूंगी, लास्ट में आपको मिल जाएगी इसकी रेसिपी। अब ये मसाला डाल के भी हमें थोड़ा सा भून लेना है आठ दस मिनट के लिए गोश्त को। तो थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको आठ से दस मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और इसी के साथ हमने जो दो प्याज़ों को गोल्डन फ्राई किया है, इसको या तो हाथों से क्रश कर लीजिएगा या फिर मिक्सी में डालकर आप इसका पेस्ट भी बना सकते हैं, वो भी हमें इसमें डाल देना है। ये तकरीबन 150 ग्राम की प्याज थी जिनको फ्राई करने के बाद अब ये आधा कप के करीब बची हैं जब मैंने क्रश करके इसमें यूज़ किया है। अब यहाँ पर जब गोश्त अच्छे से आपका भुन जाए तब ये जो नल्लियाँ हैं ना, ये भी आपको इसमें डाल देनी है। और अब हमें इसमें पानी डालना है, तो मैं इसमें डाल रही हूँ सवा लीटर यानी कि पाँच कप पानी। और पानी डालने के बाद बस इसको एक मिक्स देंगे और अब हम इसमें प्रेशर कुकर की लिड लगा देंगे। जब इसमें हाई फ्लेम पर एक सीटी आएगी, गैस की फ्लेम को हम धीमा कर देंगे और लो फ्लेम पर 20 से 25 मिनट इसको पकाएंगे। बगैर प्रेशर कुकर के बना रहे हैं तो तकरीबन आपको लग जाएगा ढाई घंटा गोश्त को गलाने में, क्योंकि ये बड़े का गोश्त है, वक्त लेता है गलने में। इधर हमें एक घोल बनाना है। वन थर्ड कप यानी कि पाँच टेबल स्पून मैदा ले लेंगे या फिर आप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। और आधा से पौन कप पानी डालकर इसका हमें एक घोल बना लेना है। लम्प फ्री घोल बना लेंगे, कोई गांठ वगैरह ना हो इसके अंदर। इधर गोश्त भी गल चुका है, जब प्रेशर खुद से निकल गया तब मैंने इसको खोला है। तो इस टाइम पर ये जो ऊपर तेल आ रहा है ना, इसको आपको निकाल लेना है, क्योंकि जब हम इसमें मैदे का घोल डालेंगे ना तो ये जो तेल है ये डिसअपियर हो जाता है। तो सर्विंग के टाइम इसको ऊपर से डालिएगा तो लुक भी अच्छा आता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। अब यहाँ पर सालन को मैंने एक खुले वेसल में ट्रांसफ़र कर दिया है। आप चाहें तो कुकर में ही आगे का प्रोसेस कर सकते हैं। और ये जो हमने घोल बनाया हुआ है मैदे का, ये हमको एक हाथ से डालना है और दूसरे हाथ से चलाते जाना है और इसको एक मिक्स देना है। गैस की फ्लेम को हाई रखना है और खूब अच्छे से इसमें उबाल आने का वेट करना है। जब इस तरह खूब अच्छे से उबाल आ जाए, गैस की फ्लेम को लो कर देंगे।
एक चौथाई टीस्पून मैंने इसमें citric acid डाला है। इससे थोड़ी सी खटास आ जाती है, लेकिन ये ऑप्शनल है, इसके बगैर भी आप इसको बना सकते हैं। नींबू का रस सर्विंग के टाइम यूज़ कर सकते हैं, अगर है तो डाल लीजिएगा। बस इसको मिक्स करेंगे, गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और इसको ढक देंगे और लो फ्लेम पर तकरीबन 12 से 15 मिनट इसको हम पकने के लिए रख देंगे। मैदे का घोल डालने के बाद यहाँ पर तकरीबन लो फ्लेम पर मैंने 15 मिनट के लिए इसको पका लिया है और यहाँ पर हमारी बहुत ही मज़ेदार सी निहारी बनकर तैयार है। एकदम परफेक्ट इसका टेक्सचर आया है। अब थोड़े से इस टाइम पर मैं इसमें हरा धनिया, जूलियन कटी अदरक और हरी मिर्च वगैरह डाल रही हूँ। आप इस टाइम पर नहीं डालना चाहते तो डायरेक्टली जिस टाइम सर्व करें उस टाइम भी डाल सकते हैं। मैंने बस थोड़ी सी डाली है, बाकी की मैं सर्विंग के टाइम पर यूज़ करूँगी। और ये देखिए बहुत मज़ेदार हमारी निहारी बनकर तैयार है। तो जिस टाइम आप सर्व करें तो आपको डाइनिंग टेबल पर अपनी ये जूलियन कटी अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया और नींबू ज़रूर रखना है सर्व करते टाइम। चलिए अब निहारी सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए बहुत ही मज़ेदार हमारी ये निहारी बनकर तैयार हुई है होममेड मसालों के साथ। बहुत टेस्टी बनी है, एकदम परफेक्ट इसका टेक्सचर है और टेस्ट बहुत आला किस्म का है, बहुत ही मज़ेदार बनी है। और जो हमने नलियाँ डाली थी ना उसमें से जो रोगन है इस तरह से निकाल कर सर्विंग के टाइम ऊपर से डालिए और जो हमने तेल निकाला था वो ऊपर से इसमें इस तरह से डाल लीजिए। और सर्व करते टाइम इसमें आप वही जूलियन कटी अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया वगैरह इस तरह से इसके ऊपर गार्निश कर दीजिए, लुक भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी इन्हेंस हो जाता है इसका। तो देखा आपने, देखने में कितनी टेम्पटिंग लग रही है। आप इसको रोगनी नान या फिर बटर नान वगैरह के साथ सर्व करिए, खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा। और नान वगैरह की रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, आप देखकर बना सकते हैं। Naan recipe by cook with Lubna आप सर्च बॉक्स में डालेंगे तो रेसिपी आपको इजीली मिल जाएगी। I hope ये मज़ेदार सी निहारी की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। ट्राई करके मुझको अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है मुझे हमेशा आपके फीडबैक्स का इंतज़ार रहता है। वीडियो मेरी आप कौन से मुल्क और कौन से शहर से देख रहे हैं ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे आपके बारे में जानकर बहुत अच्छा लगता है। और चलिए अब निहारी के मसाले की रेसिपी देख लेते हैं, जो कि मैंने इसी वीडियो में आपके लिए अटैच कर दी है। तो सबसे पहले हमें चाहिए है यहाँ पर दो तेज़ पत्ते। ये छोटे हैं तो मैंने दो ले लिए हैं, बड़ा है तो फिर एक ही लीजिएगा। दो इंच के दालचीनी के टुकड़े लेंगे, एक टेबल स्पून सौंफ लेंगे, एक टेबल स्पून साबुत धनिया लेंगे, एक टीस्पून ज़ीरा लेंगे, एक जावित्री का फूल लेंगे, एक टीस्पून लेंगे काली मिर्च और एक चौथाई टुकड़ा जायफल का लेंगे और एक बड़ी इलायची लेंगे, पाँच से छः लेंगे लौंग और ये तीन है पिपली लौंग पेपर। तो ये निहारी के मसाले का ख़ास इंग्रेडिएंट होता है, तो कोशिश कीजिएगा कि इस, इसका इस्तेमाल आप ज़रूर करें। छोटे छोटे हैं तो पाँच छः ले लीजिएगा, ये थोड़े से बड़े हैं तो मैंने तीन ही लिए हैं। पाँच के करीब मैंने यहाँ पर छोटी इलायची ली है और एक बादियान का फूल लिया है। आधा टीस्पून लेंगे कबाब चीनी। ये काली मिर्च की ही तरह है, लेकिन बस इसमें एक इस तरह की टेल होती है, ये भी इसमें एक स्पाइसीनेस होती है जिससे कि टेस्ट अच्छा आता है निहारी में। तो कोशिश कीजिएगा कि इसको भी आप ज़रूर ऐड करें। पाउडर्ड मसालों में एक टेबल स्पून अदरक का पाउडर लेंगे, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लेंगे और दो टीस्पून लेंगे रेगुलर लाल मिर्च, जो कि तीखी वाली लाल मिर्च होती है, या फिर इसको आप टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं। एक टीस्पून हल्दी का पाउडर लेंगे और दो टीस्पून लेंगे नमक। नमक भी हमें टेस्ट के हिसाब से ही एडजस्ट करना है। जब निहारी आपकी बन जाए तब टेस्ट कर लीजिएगा, ज़रूरत और महसूस होती है तो और ऐड कर सकते हैं। और एक टीस्पून लेंगे धनिया का पाउडर। ऑलरेडी हमने साबुत धनिया लिया हुआ है तो यहाँ पर हम बस एक ही टीस्पून धनिया का पाउडर लेंगे। आप चाहें तो साबुत मसालों को हल्का सा रोस्ट करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप सेव कर रहे हैं तो फिर ज़रूर रोस्ट कर लीजिएगा, लेकिन मैं अभी इसको इस्तेमाल कर लूँगी तो मैंने इसको रोस्ट नहीं किया है, लेकिन आप चाहें तो कर सकते हैं। तो इस मसाले को मिक्सी के जार में डाल देंगे, साथ में हम इसमें तेज़ पत्ते भी डाल देंगे और इसको फाइन ग्राइंड कर लेंगे। जब साबुत गरम मसाले पिस जाएँ तो जो आपके पिसे हुए मसाले हैं वो भी मिक्सी के जार में डाल दीजिएगा और एक बार फिर से मिक्सी चला दीजिएगा। इसको एकदम स्मूथ इसका मिक्सचर तैयार कर लेना है और बस इस तरह से ही हमारा निहारी का मसाला बनकर तैयार हो गया है। और ये एकदम परफेक्ट मसाला है निहारी का, बहुत ही फ्रेगरेंट ही मसाला बनता है। जिस टाइम आप ये मसाला बना रहे होंगे ना उसी टाइम से आपका घर खुशबू से महकने लगेगा, इतना खुशबूदार ये मसाला बनकर तैयार होता है। और ये जो इतना मसाला है ना आपको डेढ़ किलो गोश्त में यूज़ करना है, यानी कि अगर आप आधा किलो गोश्त की निहारी बना रहे हैं तो आपको दो टेबल स्पून यूज़ करना है, एक किलो की बना रहे हैं तो चार टेबल स्पून यूज़ करना है और अगर डेढ़ किलो की बना रहे हैं तो छः टेबल स्पून, यानी कि ये पूरा मसाला यूज़ कर लेना है। आइए इसका वज़न भी कर लेते हैं। ये जितना मसाला है ये तकरीबन बासठ ग्राम के करीब है। चलिए मैं आपको ग्राम में ही बता देती हूँ आपको कितना कितने गोश्त में यूज़ करना है। आधा किलो गोश्त में आपको बीस ग्राम मसाला यूज़ करना है, एक किलोग्राम गोश्त में आपको यूज़ करना है चालीस ग्राम मसाला और डेढ़ किलोग्राम गोश्त में ये पूरा मसाला के यानी कि ये साठ ग्राम मसाला आपको यूज़ कर लेना है। आप चाहें तो वन बाय फोर टी स्पून इसमें citric acid भी डाल सकते हैं, इससे इसकी शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाती है और थोड़ा सी खटास भी आ जाती है निहारी में। तो चाहे तो आप अभी डाल लें इसी मसाले में, या फिर आप जब निहारी बनाएं तो उसकी ग्रेवी में भी आप citric acid डाल सकते हैं। लेकिन citric acid ऑप्शनल होता है, अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं होती है, आप नींबू वगैरह से उसकी जो खटास है ना उसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो सर्विंग के टाइम आप नींबू डाल सकते हैं अगर आपके पास citric acid नहीं है। तो बस ये हमारा मसाला एकदम परफेक्टली रेडी है।